Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो बच्चों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं यहाँ पर। अभी देखिए फिजिक्स की जो ब्रांचेस हम पढ़ करके आए हैं अभी तक स्टार्ट से क्लास एलेवेंथ के सिलेबस में वो ब्रांचेस थी। पहले मैं टॉपिक बता दूं, मैं आपको यहाँ से आज से स्टार्ट करने वाला हूँ थर्मोफिजिक्स। थर्मोफिजिक्स से ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए मैं ये कहूँगा कि भैया हम लोग पढ़ने वाले हैं फिजिक्स का हीट वाला सेक्शन। क्लास एलेवेंथ की फिजिक्स बड़ी इंटरेस्टिंग रही है यदि देखा जाए तो। सबसे पहले क्लास एलेवेंथ में जो स्टार्ट हुआ था वो इंट्रोडक्शन से हुआ था। इंट्रोडक्शन जो चैप्टर था यूनिट एंड डायमेंशन आपने देख लिया था, है ना। देन इसके बाद हमारी शुरू हुई थी किनेमेटिक्स। किनेमेटिक्स में हमने मोशन पूरा कवर कर लिया है। मोशन के बाद हम लोगों ने मैकेनिक्स पूरी पढ़ डाली। मैकेनिक्स एक हमारी फिजिक्स का बड़ा पार्ट था जिसमें हम लोगों ने न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन किया है, वर्क पावर एनर्जी किया है, रोटेशनल मोशन कर लिया है। ओके, देन एकदम इंडिपेंडेंट पार्ट आता है ग्रेविटेशन। तो ग्रेविटेशन भी हम लोगों ने कवर कर लिया। ग्रेविटेशन के अंदर सैटेलाइट मोशन स्टार्ट हो गया। देन इसके बाद हम लोगों ने पकड़ा मटेरियल को, और मटेरियल की प्रॉपर्टी में हम लोगों ने दो प्रॉपर्टी पढ़ी। एक था material property, sorry mechanical properties of solids, mechanical properties of solids. Okay, तो मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स भी हमारा कवर हो गया अच्छे से, वो भी हमने कर लिया, उसमें सारे Young modulus, bulk modulus. Then इसके बाद हमने देखी mechanical properties of fluid, mechanical properties of fluid. अब बच्चों देखो, प्रॉपर्टीज ऑफ गैसेस जो होती है वो मैकेनिकल नहीं होती है। जो गैस का जो पूरा पंगा है ना, उसको गर्मी संभालती है, यानी कि थर्मल, मतलब गैस की पूरी पूरी चीज़ें जो थर्मल में आती है। तो इसको हम एक दो चैप्टर छोड़ करके हम पढ़ेंगे गैस की थर्मल प्रॉपर्टीज़, है ना, जिस चैप्टर का नाम रहेगा kinetic theory of gas, kinetic theory of gas. अब आप बोलोगे सर ये बीच में आपने कट क्यों कर दिया भाई साहब? क्योंकि इसलिए कर दिया क्योंकि प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड आप जान गए, प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड आप जान गए हो, मगर गैस की प्रॉपर्टी को समझने के लिए पहले सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि किसी गैस के अंदर, अब भाई ये कोई गैस की कोई फाइनाइट बाउंड्री तो होती नहीं कि इसको पकड़ के कान पकड़ के खींच दो आप इस तरफ से, जैसे सॉलिड को पकड़ करके खींच देते थे, है ना। हाँ, थोड़ी सी कुछ हद तक आप कंप्रेसिबिलिटी और आपकी मोबिलिटी आपने थोड़ी सी फ्लूइड में पढ़ी, और फ्लूइड में हमने ऐसा नहीं कहूँगा कि फ्लूइड में मतलब केवल हमने लिक्विड ही पढ़ाया है। मैंने आपको बताया था कि भैया फ्लूइड मतलब दो चीज़ें हैं, फ्लूइड में लिक्विड भी आता है और फ्लूइड में गैस भी आता है। तो जो थोड़ा बहुत कवर करने लायक था मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ फ्लूइड में दोनों चीज़ें कवर हो गई, लिक्विड की मैकेनिकल प्रॉपर्टी और गैस की भी मैकेनिकल प्रॉपर्टी। मगर बच्चों एक हद है, एक सीमा है, एक लिमिट है कि गैस की हम मैकेनिकल प्रॉपर्टी एक लिमिट तक पढ़ सकते हैं। मगर अब हमको गैस की जो पढ़नी है वो पढ़नी है थर्मल प्रॉपर्टीज़, क्योंकि गैस को अगर कोई चीज़ प्रभावित करती तो वो है गर्मी।
गैस को अगर प्रेशर टेम्परेचर वेरिएशन जो होता है, है ना, वो सबके सब किस पे डिपेंड करता है? टेम्परेचर पर। किस पे डिपेंड करता है? टेम्परेचर पर। और गैस का एक महत्वपूर्ण पैरामीटर है हीट एंड टेम्परेचर। तो पहले हमको ये समझना पड़ेगा भाई हीट और टेम्परेचर वाली फिजिक्स क्या है, उसके बाद हम गैस पे देख पाएँगे, क्योंकि सीख तो लें कि इनको अप्लाई कैसे करना है। तो हम लोग बच्चों यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, जो हमारा फिजिक्स का अगला सेक्शन है वो हीट सेक्शन है। ओके, तो फिजिक्स में हीट सेक्शन हम पढ़ने जा रहे हैं। ये सेक्शन थोड़ा सा आपके शरीर से कह लो, बॉडी से और दिमाग से थोड़ी सी ताकत मांगेगा भाई साहब, थोड़ा सा आपको दम लगानी पड़ेगी अपने अंदर से, क्योंकि एकदम नई नई चीज़ें इंट्रोड्यूस आपको होने जा रही हैं, ठीक है ना। हालाँकि जिन बच्चों ने मेरे साथ थोड़ी सी थर्मोडायनेमिक्स पढ़ रखी है उनके लिए इजी हो जाएगा, क्योंकि वो थोड़ा बहुत जान चुके हैं कि पढ़ना कैसे है। मगर जो बच्चे नए हैं उनके लिए थोड़ी सी दिमाग की ताकत लगानी पड़ेगी हीट सेक्शन को समझने के लिए, क्योंकि इसमें जो आप देखेंगे वो अभी तक आपकी ज़िंदगी में वैसा कभी हुआ नहीं होगा, तो आप थोड़ा सा समझने में आपको नया लगेगा। चलिए, तो हीट सेक्शन में हमको करना क्या क्या है, कौन कौन से चैप्टर हमारे सामने चुनौती बन के सामने आने वाले हैं। तो पहला जो इसमें चैप्टर है जिसका नाम है thermal properties of matter. Thermal properties of matter. तो THERMAL PROPERTIES OF MATTER में एक्चुअली तीन पार्ट हैं इस चैप्टर के, तीनों पार्ट बड़े ज़बरदस्त हैं भाई साहब। इस चैप्टर के तीन पार्ट में हमको ये चैप्टर कवर करना है, जो कि किताब में लिख दिया तो रहता मगर क्लासिफिकेशन नहीं रहता तो मज़ा नहीं आता। मगर मैं आपको ये क्लासिफिकेशन बता दूँगा ना, तब आपके मन में एक बाउंड्री क्लियर हो जाएगी कि यार इस काम के बदले इस, इस काम के बाद ये काम हम करने जाएँगे। तो सबसे पहला इस THERMAL PROPERTIES OF MATTER में हम पढ़ेंगे, पहला पार्ट है thermometry. Thermometry, thermo means temperature, metry मतलब मेजरमेंट, मतलब ये जो पार्ट है वो टेम्परेचर के मेजरमेंट से रिलेटेड है, मेजरमेंट से रिलेटेड है। इसमें हम पढ़ेंगे टेम्परेचर कैसे मेजर किया जाता है। और एक बता दूँ, थर्मोमीट्री, थर्मो टेम्परेचर को मेजर कैसे किया जाता है? थर्मोमीटर से। तो थर्मामीटर कैसे बनाया जाता है, वैसे बोलते गलत है भाई साहब, उसका सही नाम है थर्मोमीटर। क्या नाम है? थर्मोमीटर। मगर आम बोलचाल की भाषा में आप लोग, हम लोग सब लोग थर्मामीटर बोल देते हैं, जो कि गलत है। तो थर्मोमीटर सबसे पहले बनाना हम सीखेंगे इस चैप्टर में कि थर्मोमीटर कितने टाइप के होते हैं, कैसे कैसे बनाए जाते हैं। आजकल तो सारा का सारा काम डिजिटल थर्मामीटर से काम चल रहा है, है ना। तो थर्मोमीटर चीज देखेंगे हम लोग, थर्मोमीट्री क्या होती है। Then उसके बाद calorimeter, calorimetry. What is calorimetry? It is physics about measurement of energy. Calorie, देखो पहले में आपने टेम्परेचर मेजरमेंट किया है और दूसरे में आप क्या मेजरमेंट करोगे? एनर्जी। हाँ जी, और यहाँ पे कोई एनर्जी जूल वाली नहीं है, याद रखना, ये सारी की सारी एनर्जी कैलोरी वाली है। कौन सी वाली है? कैलोरी, because heat energy की जो प्रैक्टिकल यूनिट है वो कैलोरी है। एसआई यूनिट नहीं बोल रहा हूँ, एसआई यूनिट तो जूल ही है भाई साहब, मगर जो प्रैक्टिकल यूनिट है वो क्या है? कैलोरी है। समझ गए ना। थर्मोमीट्री हो गई, कैलोरीमीट्री हो गई। Then इसके बाद क्या आएगा? Then इसके बाद आएगा, then इसके बाद आएगा transmission of heat.
ट्रांसमिशन ऑफ हीट मतलब हीट जो है एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में जाती कैसी है, हीट जो है एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में जाती कैसी है। दो ऑब्जेक्ट को आपने एक टच करके रखा हुआ है या बिना टच करके भी रखा हुआ है, तो हीट एक दूसरे में कैसे जाएगी, समझ गए ना। तो हीट के चलने के तीन वेज होते हैं, कंडक्शन, कन्वेक्शन और तीसरा रेडिएशन। कंडक्शन, कन्वेक्शन और Radiation, तीन प्रकार के वेज हुआ करते हैं, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन।
Radiation.
तो ये तीनों तरीके बड़े इंटरेस्टिंग तरीके हैं, बड़े मज़ेदार तरीके हैं, आप पढ़ेंगे, समझ गए ना। और आपने देखा होगा माइक्रोवेव जिन घरों में है तो माइक्रोवेव में यहाँ और यहाँ माइक्रोवेव का ब्लोअर लगा रहता है। ओके, माइक्रोवेव का क्या लगा रहता है? ब्लोअर लगा रहता है। तो रेडिएशन से खाना पकता है। रेडिएशन से क्या पकता है बच्चों? खाना गर्म हो जाता है। क्या हो जाता है? गर्म हो जाता है। कौन सी तरंगें निकलती हैं इसके अंदर? माइक्रोवेव तरंगें। कौन सी वेव्स निकलती हैं? माइक्रोवेव। तो ये रेडिएशन वाला पार्ट आप करेंगे इसी में, समझ गए ना। पानी गर्म करते हैं जब आप रॉड डाल करके, पानी जब आप गर्म करते हैं, ये इमर्शन रॉड होती है जिसको कॉमनली पानी बाजार में मिला करती है, आमतौर पे घरों पे रहा करती है। पानी जब आप गर्म करते हैं, पानी को गर्म कर दीजिए रॉड डाल करके, और फिर यदि पानी को थोड़ी देर तक रख दें, इतना ज़्यादा गर्म नहीं हुआ है तो आप चेक करेंगे तो ऊपर का पानी जो होता है काफ़ी गर्म होता है और नीचे का पानी जो होता है वो ठंडा हुआ करता है। आप अगर बहुत देर तक गर्म नहीं करें, ऐसा नहीं कि उबलने लग जाए, करीब पाँच मिनट सात मिनट में पानी गर्म करिए। और किससे गर्म करेंगे आप? इमर्शन रॉड से गर्म करेंगे, है ना। या आप आग लगा करके नीचे गर्म कर रहे हैं तो आप महसूस करिएगा हाथ डाल करके ऊपर का लेयर का पानी जो रहेगा गर्म रहेगा और नीचे का पानी क्या रहेगा, गुनगुना या ठंडा रहेगा। कभी महसूस किया आप लोगों ने ऐसा?
Yes sir.
हम्म, ठीक है ना। सर्दियों के समय में बहुत ऑब्वियसली ये चीज़ महसूस हो जाती है। तो ये क्या होता है भाई साहब? ये होता है कन्वेक्शन। क्या होता है बच्चों?
Convection.
Convection. नीचे के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं हीट लेते हैं और हीट लेकर के एनर्जी इनकी हाई हो जाती है, तो कहाँ चले जाते हैं भाई साहब? ऊपर। और ऊपर वाले कहाँ जाते हैं? नीचे। फिर वो गर्मी लेकर के ऊपर जाते हैं और ये एक फ्लो बना रहता है, इसी को बोलते हैं कन्वेक्शन करंट। क्या बोलते हैं?
Convection current.
Convection current. समझ गए ना? ऊपर से नीचे का फ्लो बना रहता है, इसको बोलते हैं कन्वेक्शन करंट, ये बनी रहती है। तीसरी जो प्रोसेस है रेडिएशन है, तीसरी प्रोसेस रेडिएशन है। तो मेनली तीन पार्ट हमको इस चैप्टर में पढ़ना है बच्चों। नंबर वन पार्ट है इसका थर्मोमीट्री, देन है कैलोरीमेट्री एंड then है ट्रांसमिशन ऑफ हीट। तो भैया ये हमारे हीट सेक्शन का पहला चैप्टर जिसका आपके बुक में है एलेवेंथ क्लास का चैप्टर नंबर इलेवन, ये कवर हो जाएगा, ठीक है ना। फिर इसके बाद हीट सेक्शन का अगला चैप्टर आएगा भाई 11.12, जिसको मैं बोलता हूँ क्लास एलेवेंथ का चैप्टर नंबर 12, जिसका नाम है थर्मोडायनेमिक्स। क्या नाम है भाई साहब?
Thermodynamic.
जी बिल्कुल, थर्मोडायनेमिक्स। तो थर्मोडायनेमिक्स का मतलब क्या होता है? थर्मो का मतलब होता है टेम्परेचर, टेम्परेचर, और डायनेमिक्स का मतलब होता है मूवमेंट।
अब थर्मो का मतलब टेम्परेचर तो है, मगर ब्रॉड स्केल में थर्मो का मतलब जब पढ़ाई लिखाई हो जाती है तो हम लोग हीट मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? हीट। ओके, क्योंकि है, क्योंकि टेम्परेचर मूवमेंट नहीं करता, हीट मूवमेंट करती है। कौन मूवमेंट करती है? हीट। टेम्परेचर जैसे दो बॉडी का है, टी वन और टी टू, टी वन बड़ा है और टी टू छोटा है, समझ गए ना। जैसे ये 70 डिग्री सेल्सियस है और ये कोई बॉडी है 45 डिग्री सेल्सियस, 40 डिग्री सेल्सियस, तो टेम्परेचर मूव नहीं करेगा, क्या मूव करेगी? हीट मूव करेगी। क्या मूव करेगी? और हीट याद रखेगा कि हीट एक ऐसा मोमेंट है जिसमें मीडियम का पार्टिकल मूव नहीं होता है। अगर कंडक्शन हो रहा है तो कोई भी, चाहे कोई भी प्रोसेस हो रही है कन्वेक्शन को छोड़ करके, मीडियम का पार्टिकल मूवमेंट नहीं करेगा। केवल कन्वेक्शन होता है जिसमें मीडियम का पार्टिकल नीचे से ऊपर भागता है, बताया था ना मैंने, और ऊपर वाला कहाँ आता है? नीचे आता है। अगर कंडक्शन हो रहा है या रेडिएशन हो रहा है तो हीट ट्रेवल करेगी। तो थर्मोडायनेमिक्स मतलब कि हीट का हम मूवमेंट पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? हीट का मूवमेंट, की हीट कैसे मूव करती है। और एक और गजब की बात है भाई साहब, हीट का मूवमेंट पढ़ने के बाद आप क्या सीखोगे? हीट का मूवमेंट पढ़ने के बाद आप ये देखोगे कि हीट को हम यूटिलाइज कैसे करेंगे, हीट यूटिलाइजेशन। समझ गए जी? हीट को यूटिलाइज कैसे करोगे, हीट जो निकलेगी उससे आप चीजें कैसे बनाओगे, समझ गए ना। हीट यूटिलाइज, जो हीट होगी उससे चीजें कैसे बनाओगे। याद रखना यहाँ पे हीट मूव कर रही है, इसलिए थर्मस बनाना यहाँ पे नहीं आएगा। थर्मस बनाने की प्रोसेस यहाँ पे आएगी कैलोरीमीट्री में, क्योंकि हीट यहाँ पे रुकी हुई है, हीट यहाँ पे रुकी हुई है, मगर यहाँ पे हीट मूव कर रही है, तो हीट के मूव करने के क्या बनती है? इंजन बनता है। क्या बनता है?
Engine
engine. Engine, heat move होती है तो इंजन काम करता है। तो यहाँ पे हम इंजन बनाना सीखेंगे और ऊपर थर्मस बनाने की प्रोसेस रहेगी, यहाँ पे इंजन रहेगा, ठीक है जी। तो हीट का मूवमेंट सीखेंगे। एक बहुत बढ़िया क्लासिकल चैप्टर है, बहुत मज़ेदार चैप्टर है, बहुत प्यारा चैप्टर है ये। इसमें different different type of approach engine बनाने की, कौन सा इंजन अच्छा है, कौन सा इंजन ख़राब है, इंजन को और अच्छा कैसे बनाएं, समझ गए जी। तो ये सारी चीज़ इसमें रहेंगी। Then इसके बाद 11.13 चैप्टर आ जाएगा भाई, 13 चैप्टर हमारी बुक का, जिसका नाम है kinetic theory of gases. Kinetic theory of gases. अब मेरी ये बात सुनो कि ये जितना का जितना हीट वाला ज्ञान है, ये जितना का जितना हीट वाला ज्ञान है, ये जैसे थर्मोडायनेमिक सिस्टम की बात करते हो तो थर्मोडायनेमिक सिस्टम में जो आप सिस्टम के अंदर लेते हो वो क्या लिया करते हो? गैस लिया करते हो। क्योंकि थर्मोडायनेमिक फ्यूल के लिए सबसे बेस्ट चीज कौन सी है भाई? फ्यूल भरोगे ना अंदर, बोलो हाँ, फ्यूल अंदर भरोगे ना तो सबसे बेस्ट चीज क्या होती है? गैस। क्या बनेगा फ्यूल? गैस बनेगा, समझ गए ना। और प्रेशर, तो मतलब आपको ये कहने का मतलब है कि काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस आपको इसलिए पढ़ना है क्योंकि थर्मोडायनेमिक्स के सही एप्लीकेशन के लिए जो सबसे आपके पास बेहतर चीज़ है वो कौन सी है? गैस है।
मैं यहाँ पे ये नहीं कह रहा हूँ कि ऐसा कहने का मतलब कि काइनेटिक थ्योरी ऑफ सॉलिड नहीं होता है, काइनेटिक थ्योरी ऑफ लिक्विड नहीं होता, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये दोनों की थ्योरी नहीं होती है। मगर बेटा सॉलिड की काइनेटिक थ्योरी क्या पढ़ोगे, बहुत लिमिटेड अमाउंट में काइनेटिक थ्योरी है सॉलिड की। इंट्रोडक्शन मैं आपको दे रहा हूं कि आपके मन में डाउट क्लियर हो कि सर आपने काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस पे ही क्यों जोर दिया, आपने सॉलिड की काइनेटिक थ्योरी क्यों नहीं पढ़ाई, क्योंकि बेटा आपको पता है कि जो सॉलिड होता है बेटा वो लेटेस्ट में फंसा रहता है और वो लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट मूव करता है, आराम से इधर इधर की तरफ मूव किया करता है, वाइब्रेटरी मोशन इसका हुआ करता है। लिक्विड में आपको पता है थोड़ा बहुत एक्सपेंशन होता है और लिक्विड की थोड़ी सी थ्योरी आपको यहाँ पे मिल जाएगी जब हम पढ़ेंगे THERMAL PROPERTIES OF MATTER। और मैटर की तीन स्टेट है, आपको पता है ना, matter can be solid, matter can be liquid, matter can be gas. तो यहाँ पे भी थोड़ा थोड़ा मैं आपको ज्ञान दे दूंगा कि सॉलिड, लिक्विड और गैस के साथ THERMAL PROPERTIES क्या होती हैं, अगर उनमें हीट का, हीट एक्सटेंड की जाए तो उनमें क्या देखने को मिलेगा ये आपको पता चल जाएगा। बट मेनली हमको जो लड़ना है भाई साहब वो किसके साथ लड़ना है, गैस के साथ, क्योंकि गैस की काइनेटिक थ्योरी एक आपको बहुत बड़े स्केल में देखने को मिलेगी और गैसेस बदल जाएंगी तो उनकी काइनेटिक थ्योरी बदल जाएंगी। ठीक है जी, तो ये एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था आपको चैप्टर नंबर 11, चैप्टर नंबर 12, चैप्टर नंबर 13, 11, 12 और 13 को मिला करके हम पूरा का पूरा हीट सेक्शन कवर करने वाले हैं। ठीक है जी, और मतलब आगे का लगभग वन मंथ और वन एंड हाफ मंथ आपका पूरा इस हीट सेक्शन को जाएगा। इसको बेहतरीन तरीके से आप क्लियर भी करेंगे, इसको बड़े आराम से आप इसको स्टार्ट भी करेंगे। तो इसी ऑर्डर में आज हम अपना पहला चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, 11 चैप्टर नंबर 11, क्लास भी 11, चैप्टर नंबर भी 11 है, THERMAL PROPERTIES OF MATTER। THERMAL PROPERTIES OF MATTER chapter का नाम है THERMAL PROPERTIES OF MATTER। इसमें हम मैटर की THERMAL PROPERTIES के बारे में जानेंगे। देख लीजिएगा यहाँ पर मैटर लिखा है, तो मैटर में भाई साहब जानते हैं सॉलिड भी आता है, लिक्विड भी आता है, गैस भी आता है, प्लाज्मा भी आता है, है ना, बीएससी भी आता है, सारे के सारे आते हैं। बट हमको मेनली तीन चीज़ों की THERMAL PROPERTY के बारे में पढ़ना है। बट हम ज़्यादा गैस को हाथ नहीं लगाएंगे इस चैप्टर में, क्योंकि गैस के लिए तो वैसे ही हमको पूरा का पूरा चैप्टर डेडिकेट करना है, समझ गए ना। तो इस चैप्टर में दो लोग बहुत धूम मचाने वाले हैं, सॉलिड और लिक्विड। ठीक है ना, चलिए तो इसको स्टार्ट करेंगे। Okay guys, so with full energy start करते हैं हम अपना चैप्टर फिजिक्स नोट्स क्लास 11th। याद रखिएगा यहाँ पे ये नोट्स बता रहा हूँ, मतलब मैं चैप्टर को एक, थोड़ा सा जल्दी से एक रिव्यू कराऊंगा आपको मैं, है ना। डिटेल्ड स्टडी अलग रहेगी, ये केवल आपको एक तरीके से इंट्रोडक्शन देगा, एक फॉर्मूला बड़ी तेजी से मैं इसको समझाने के लिए यहाँ पर ये स्लाइड का इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो देखिए सबसे पहले what is Thermometry, the branch dealing with measurement of temperature is called thermometry. तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे बन रहा है, what is thermometry और define thermometry. The branch dealing with measurement of temperature. मैंने बताया था ना कि इस चैप्टर में सबसे पहले तीन पार्ट हैं, thermometry, calorimetry and transmission of heat. तो एक में है मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर, एक में है मेजरमेंट ऑफ हीट, और दूसरे में जो हीट आपने मेजर कर ली है उसको आप एक जगह से दूसरी जगह में कैसे भेजोगे। So the branch dealing with the measurement of temperature is called thermometry and the device use to measure temperature is are called thermometers. ठीक ना, तो ये डेफिनेशन प्यारी सी। अब आगे बढ़ते हैं भाई साहब, थर्मोमीटर हम बनाना सीख लेंगे, अभी बहुत टाइप के थर्मोमीटर आएँगे, मगर दो चीज़ें जो एक दूसरे के बगैर पूरी नहीं है और आपके मन में प्राइमरली जो बहुत बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट करके लाती हैं, एक है हीट और एक है टेम्परेचर। एक है हीट, एक है टेम्परेचर। ठीक है, तो यहाँ पे ये समझिए कि हीट टेम्परेचर को पैदा करेगा कि टेम्परेचर हीट को पैदा करेगा, है ना। टेम्परेचर हीट को पैदा करेगा कि हीट टेम्परेचर को पैदा करेगी। देखिए, अगर ये कॉज है टेम्परेचर, अगर ये क्या है कॉज, यानी करने वाला कारण, तो हीट उसका इफेक्ट है। हीट क्या है बच्चों, इसका effect. Heat, what is heat? Heat क्या है? Heat is flow of energy, flow, flowable form of energy, flowable form of energy.
Energy
Energy का वो फॉर्म है जो एक दूसरे, एक जगह से दूसरे जगह में जा सके, due to temperature difference, due to temperature difference.
different.
तो ये बात तो समझ में आ गई ना कि पहले कौन है भाई, पहले टेम्परेचर है, जब टेम्परेचर में डिफरेंस होगा तब तो हीट बनेगी, यस और नो, ठीक है ना।
Yes sir.
जैसे मैंने कहा पहले पानी है कि पहले धारा है, तो पहले पानी है, पानी होगा तो धारा बनेगी ना भाई। ये पानी है, पानी के दो लेवल हैं, एक में पानी ज़्यादा भरा है और एक, एक ट्यूब में पानी क्या भरा है, कम भरा है, बोलो हाँ। और आपने इन दोनों को जोड़ दिया, दोनों को जोड़ दिया तो क्या बन गई, धारा, स्ट्रीम, कहो हाँ या ना।
Yes sir.
तो पानी से धारा बना ना, तो पानी था तब तो धारा बनी, मगर ये भी था कि पानी के लेवल को अलग-अलग होना था, एक का लेवल हाई और एक का लेवल लो। क्लियर हुआ जी? सो टेम्परेचर और हीट एक साथ चलते हैं बच्चे, टेम्परेचर और हीट एक साथ चलते हैं, मगर दोनों में आपको एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग बिठानी पड़ेगी कि टेम्परेचर और हीट कैसे कैसे एक दूसरे से रिलेटेड हैं।
ठीक ना? तो एक चीज और, अगर टेम्परेचर जीरो है, टेम्परेचर चेंज क्या है?
Zero.
अगर दो बॉडी के बीच में टेम्परेचर चेंज जीरो है, ये इसका भी टेम्परेचर फोर है, इसका भी टेम्परेचर फोर है, तो हीट का ट्रांसमिशन नहीं होगा, तो हीट का ट्रांसमिशन नहीं होगा, ठीक है ना। तो आगे बढ़ते हैं, व्हाट इज हीट, हीट पढ़ते हैं। तो heat is the form of energy called thermal energy which flows from a high temperature of body to the lower temperature when they are placed in contact. When they are placed in, देखिए जब आप कांटेक्ट की बात कर रहे हैं, अगर आप कांटेक्ट की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब है यहाँ पर हीट का जो फॉर्म होगा मूव, मूव करने का, वो होगा कंडक्शन। क्या होगा बच्चे? Conduction. Heat is a form of energy called thermal energy which flows from higher temperature body to a lower temperature body when they are placed in contact. जब एक दूसरे के कांटेक्ट में रखा जाए तो बॉडी को, तो वहाँ पे आप जो हीट, हीट जो होगी हाई टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की ओर चलेगी। देखिए, अ, यहाँ पे शायद ये कहना गलत होगा अभी जो मैंने कह दिया कि कंडक्शन कोई ज़रूरी नहीं है कि, अ, क्योंकि कांटेक्ट में आप ला रहे हैं तो कोई ज़रूरी नहीं कि कंडक्शन ही हो, दूसरे मीन से भी हीट ट्रेवल कर सकती है। अभी ट्रांसमिशन ऑफ हीट की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे जल्दबाजी होगी। सो हीट पर केवल ध्यान दीजिए। Heat is a form of energy called thermal energy which flows from a higher temperature body to a lower temperature when they are placed in contact, when they are placed in contact.
Contact.
आगे पढ़ते हैं। Heat or thermal energy of a body is the sum of kinetic energy of all the constituent particle on account to the translational, vibrational and rotational motion. ये लाइन भाई बड़ी काम की है, बड़े गजब है ये लाइन। भाई हीट आती कहाँ से है? अब ऐसा समझो, कोई व्यक्ति, बड़ा खतरनाक एग्जाम्पल है मगर मानना तो पड़ेगा कुछ करने के लिए। ये कोई इंसान है, ये मरा हुआ डला हुआ है। ये कोई इंसान है, ये मरा हुआ डला हुआ है।
डला।
बोलो इसके अंदर की हीट आप कितनी ले सकते हो?
ज़ीरो।
जीरो। कितनी ले सकते हो?
Zero.
जीरो। बच्चों इसलिए क्योंकि इसके अंदर एक भी ऐसा पॉइंट नहीं है जो मूव कर रहा हो, ऐसी एक भी कोई शेल नहीं है जिसमें ऑक्सीजन दौड़ रहा होगा। बोलो यस कि नो?
Yes sir.
मतलब इसके अंदर मूवमेंट क्या है? जीरो है। मूवमेंट क्या है?
Zero.
अगर कोई चीज के, कोई भी आपके पास सबस्टांस है, कोई भी सबस्टांस आपके पास है, अगर उसकी इंटरनल मॉलिकुलर मूवमेंट अगर जीरो है तो उसकी हीट आप कितनी मान सकते हो भाई साहब?
Zero.
जीरो। समझ गए जी? और एक बात मैं आपको बता दूं कि मॉलिकुलर मूवमेंट को जीरो पाया गया है किस टेम्परेचर पे बच्चों? जीरो केल्विन पे। जीरो केल्विन पे।
Kelvin.
Zero kelvin equal to minus two seventy three point one five degree Celsius.
अब आप इसका अंदाजा ये मत लगा लेना कि सर तो इस तरीके से कोई मरे हुए आदमी का टेम्परेचर ये होता है क्या, बर्फ लग जाएगी, कोई उठा नहीं पाएगा, टूट जाएगा वो, हाँ या ना? ऐसा नहीं कह रहा हूं मैं, मैं केवल अंदाजा लगाने की बात कर रहा हूं कि भाई जैसे इसके अंदर पूरी मॉलिकुलर मूवमेंट रुक जाती है, बोलो हाँ या ना, एक भी मूवमेंट नहीं होती है ब्लड की, ऑक्सीजन का लेन देन खत्म हो जाता है बिल्कुल। उसी तरीके से जीरो केल्विन पे कोई भी सबस्टांस है उसके अंदर की सारी एटॉमिक मूवमेंट, इलेक्ट्रॉन जहां के होते हैं वहीं के खड़े के खड़े रह जाते हैं, थम गए, समझ गए? तो उसके अंदर की हीट कितनी मानी जाती है? जीरो। क्या मानी जाती है? बोल रहा हूं होती नहीं है, मानी जाती है, क्योंकि जीरो को माना गया है एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर। क्या बोला गया है इसको?
Absolute zero
एब्सोल्यूट टेम्परेचर भी बोला गया है, समझ गए ना? एब्सोल्यूट टेम्परेचर क्या बोलते हैं जी? Absolute temperature. अब जैसे ही जीरो के ऊपर आप गए तो अंदर के पार्टिकल की, किसी भी सबस्टांस के पार्टिकल के अंदर की क्या हो गई? वाइब्रेशन बढ़ गई। क्या हो गई? और ये वाइब्रेशन के कारण एनर्जी आती है। वाइब्रेशन कारण एनर्जी क्या होती है? आती है। मतलब किसी भी पार्टिकल को एनर्जी देने का सबसे पहला योगदान किसका है? उसके सराउंडिंग टेम्परेचर का। किसका? टेम्परेचर का। समझ गए जी? आपके अंदर जो एनर्जी है वो हीट एनर्जी है। हमारे शरीर में जो एनर्जी, वो कौन सी एनर्जी बच्चों? Heat energy. उसी एनर्जी के कारण हमारे पार्टिकल सारे के सारे बॉडी पार्टिकल भाई लोगों मूवमेंट कर रहे हैं। समझ गए? हाँ, क्लियर हो गया मेरी बात? तो हीट और thermal energy of a body sum of kinetic energy of the sum of kinetic energy, ये देख लो, सम ऑफ काइनेटिक एनर्जी। भैया ये मान लो ये हमारा कोई भी सिस्टम है, तो इसके अंदर जितने पार्टिकल हैं इन सब की काइनेटिक एनर्जी का सम, पूरी जितनी भी kinetic energy, what is kinetic energy equal to half M V square, half M V square. इनको सबको सम कर दो, मतलब इन सबका सिग्मा कर दो, सबका सिग्मा कर दो, all type of kinetic energy. और काइनेटिक एनर्जी किसके टाइप की हो सकती है? हो सकता है भाई साहब वो लोग ट्रांसलेशनल मोशन कर रहे हों। कैसा मोशन कर रहे हो? खासकर जब आप बात करेंगे गैस की, किसकी बात करेंगे? गैस की, तो ट्रांसलेटरी मोशन ही तो होगा। गैस का पार्टिकल यहां से चलकर टुंग टकराएगा, टुई टुंग टू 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 ऐसे जाता है ना, टकराता रहेगा ऐसे जिग जैग मोशन, तो ट्रांसलेशनल मोशन हो जाएगा। अगर आप सॉलिड पार्टिकल की बात करो तो बेचारा जा तो नहीं पाता है, तो दो पार्टिकल एक जगह से होकर वाइब्रेट करता रहता है, टू एंड फ्रो, हाँ या ना, टू एंड फ्रो मोशन अपनी जगह से करता रहता। तो वाइब्रेशन मोशन के कारण कौन सी एनर्जी पजेस होती है? Half M V square. And rotational motion, वो इलेक्ट्रॉन फिलेक्ट्रॉन रोटेट करते रहते हैं टोटल।
तो इनके कारण बनती है हीट एनर्जी। किसके कारण बनती है? हीट एनर्जी, समझ गए? और अगर टेम्परेचर करते करते कम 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 जीरो पे पहुंच गए बच्चों, तो हीट कितनी हो जाएगी? जीरो। कितनी हो जाएगी? जीरो। तो लिखेंगे, मैं लिख सकता हूं यहाँ पे at T equal to zero. What is T equal to zero? Called absolute temperature. क्या कहलाएगा? Absolute temperature. बेटा जो काइनेटिक एनर्जी होगी गैस के सिस्टम की वो कितनी हो जाएगी? जीरो। समझ में आ गया? और you can say heat equal to zero. आई बस समझ में? The SI unit of heat energy is called joule, but the practical unit is calorie, and one calorie equal to 4.18 joule. तो बताओ कौन बड़ा हुआ, जूल बड़ा हुआ कि कैलोरी बड़ा हुआ?
कैलोरी।
कैलोरी, क्योंकि एक कैलोरी में सवा चार जूल होते हैं। बोलो जी हाँ या ना? एक कैलोरी में सवा चार जूल हुआ करते हैं। ठीक है जी, one calorie equal to 4.18 joule. अब आप 100 ग्राम का बिस्किट खाते हैं, देखो मजे की बात, 100 ग्राम का बिस्किट खाते हैं आप, 50 ग्राम का बिस्किट, कोई भी बिस्किट लेकर के आते हैं, तो उस बिस्किट में रैपर में देखिएगा कि उसमें कितनी कैलोरी एनर्जी आपको मिल रही है, उसमें लिखा रहता है। ठीक है, कितनी कैलोरी एनर्जी आपको मिल रही है। एक ह्यूमन, एक, एक बच्चे की, आपके एज की यदि मैं बात करूं तो पर डे की जो कैलोरी की नीड होती है वो कितनी होती है बताइए? पता है आपको? <clears throat> नहीं पता? तो देखिए ये आपको मैं स्क्रीन पे शो कर रहा हूं। Generally the recommended daily calorie intake is 2000 calorie a day for a women and 2500 for a man. ये कैलोरी आपको इतनी चाहिए है, मतलब मैन के लिए जो कैलोरी की नीड है वो है 2500। जो नीड है वो कितनी है भाई साहब?
दो हज़ार पाँच
2500 कैलोरी की नीड एक इंसान के लिए है। इतनी कैलोरी आपको चाहिए अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हैं, मिनिमम है जी, ठीक है, मिनिमम इतनी कैलोरी है आपके पास में। तो यहां पर मैंने आपको बताया कि 2500 कैलोरी से लेकर के 3000 कैलोरी तक की आपको एक नीड हुआ करती है। समझ गए जी? चलिए अब बात करते हैं कि 1 कैलोरी क्या होता है। जानना तो चाहते होगे कि 1 कैलोरी क्या होता है। भाई 1 calorie is a quantity of heat required to raise the temperature of 1 gram water by 1 degree Celsius. आपके पास मान लो भाई साहब कितना भी पानी था, 1 ग्राम पानी था आपके पास में, 1 ग्राम पानी था, ये एक बूंद है, इसका वेट है 1 ग्राम।
इसका टेम्परेचर है 17 डिग्री सेल्सियस। आप इसका टेम्परेचर एक बूंद का 17 से लेकर के 18 डिग्री सेल्सियस तक करने के लिए आप जो इसको हीट दोगे वो कितनी है? 1 Calorie.
One calorie.
और यहीं आप अगर 1 केजी पानी ले लो, 1 केजी पानी ले लो, तो इसका टेम्परेचर 1 डिग्री सेल्सियस से जितना चेंज करने पर जो आपको एनर्जी लगेगी 1 केजी के लिए वो होगी 1 किलो कैलोरी। कितनी होगी?
One kilo
मतलब 1000 कैलोरी। 1000, समझ रहे हो, 1000 कैलोरी है।
calorie.
जब कैलोरी को जूल में बदलोगे तो सोचो फिर क्या होगा, ठीक है ना। सो मैं 1 calorie of the quantity is heat required to raise the temperature of 1 gram water by 1 degree Celsius. Mechanical energy of work W can be converted, mechanical energy और work W can be converted into heat by 1 W equal to J Q. लो भाई साहब, W equal to J Q से आप बदल सकते हो, क्यों ना बदल लें? आपको पता है J का मतलब होता है four point four point one eight six, कितना होता है? 4 पॉइंट।
One eight six.
अब भैया कैलोरी जितनी भी है, 2 कैलोरी है, तो 2 में इसी का तो मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बन जाएगा? जूल में तो बनेगा, यस और नो? क्योंकि आपको पता है कि 1 कैलोरी इक्वल टू 4.186 जूल, हाँ या ना? पढ़ा था ना? ये देखिए 1 कैलोरी इक्वल टू 4.18 जूल। तो ये क्या हुआ? ये कन्वर्जन कोफिशिएंट ही तो हुआ जो कैलोरी को जूल में लाता है। बोलो जी हाँ है ना? तो Confuse मत होना, फॉर्मूला क्या होता है?
Yes sir.
W equal to J into Q.
Q.
मतलब यदि आप कैलोरी को जूल में बदलना चाहते हो तो आपको इस J का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इसका वैल्यू है 4.128 है ही ना, 4.186, 4.186।
Four point one eight six.
बेटा इसको कहते हैं मैकेनिकल इक्विवेलेंट ऑफ हीट। क्या बोलते हैं?
Mechanical equivalent.
Mechanical equivalent of heat. बिल्कुल सही बात है, क्योंकि जे की भैया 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 4.186 है, है ना, क्योंकि 1 कैलोरी इक्वल टू 4.186 जूल हुआ, तो ये हीट का कौन सी यूनिट कन्वर्ट कर रहा है? मैकेनिकल एनर्जी में, तो ये मैकेनिकल इक्विवेलेंट ही तो हुआ of heat. So W equal to J H याद रखना, W equal to J H. तो अगर जूल में बदलना हो तो जे का मल्टीप्लाई कैलोरी के साथ, किसके साथ?
Calorie.
Calorie के साथ। और अगर जूल में दिया हो तो जे का डिवाइड कर देना तो हीट आ जाएगी। तो हीट किसमें मिलेगी? कैलोरी में। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हाँ। Mechanical energy work W can be converted into the heat Q by 1 W equal to J into Q. समझ में आ गया जी? Where J is the joules mechanical equivalent of heat. बेटा J, J जो होता है वो मैकेनिकल इक्विवेलेंट ऑफ हीट होता है। ये एक कन्वर्जन फैक्टर है, इसकी कोई यूनिट और इसकी कोई डायमेंशन नहीं होती। बोलो क्लियर है?
ठीक है ना? यूनिट लिख सकते हो, डायमेंशन नहीं होगी, सॉरी, यूनिट लिख सकते हो, डायमेंशन नहीं होगी। देख लो क्यों, देख लो क्यों भाई। आपने देखा W equal to J H, बोलो जी हाँ, J equal to W upon H। W क्या होता है? Mechanical energy, dimension M L two T की पावर माइनस टू, हाँ जी, H heat calorie M L two T की power minus two, cancel cancel, answer M zero L zero T की पावर ज़ीरो। डायमेंशन नहीं है मगर यूनिट बनेगी W upon H। W को किसमें नापते हैं? जूल में, और हीट को किसमें नापते हैं? कैलोरी में। तो यूनिट क्या बनेगी? जूल पर Calorie.
Joule per calorie.
बोलो आ गया समझ में? जे इस कन्वर्जन फैक्टर इसकी यूनिट होगी 4.186 जूल पर कैलोरी। आ गया जी समझ में?
Sir sir water को ग्राम
हाँ जी। देखिए एक ग्रा-, एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा आयुष ने कि सर वाटर का लीटर में नापते हो मगर इसको किलोग्राम में क्यों ले गए? देखो बेटा एक कंसेप्ट जान लो कि डेंसिटी is equal to होता है mass upon volume.
volume
Density is equal to होती है मास अपॉन वॉल्यूम। अगर आप एसआई यूनिट की बात करो, अगर आप एसआई यूनिट की बात करो तो जो पानी की डेंसिटी होती है ना, पानी की डेंसिटी हुआ करती है एसआई यूनिट में पानी की डेंसिटी हुआ करती है 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूबिक ये होती है। तो अगर आप पानी के बारे में बात करोगे, वाटर में बारे में बात करोगे, आपको मास निकालना है, आपको क्या निकालना है?
mass.
मास निकालना है। तो चलिए निकाल देता हूं। पानी की डेंसिटी 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूबिक, 1000 kilogram पर metre cubic equal to mass upon volume. Density तो भैया फिक्स है। अब पानी का आप वॉल्यूम लेते जाइए, पानी का आप वॉल्यूम लेते जाइए, मास अपॉन वॉल्यूम। तो वॉल्यूम की यूनिट याद रखना भाई साहब मीटर क्यूब होती है, क्योंकि आप तो लीटर वाले हो। क्या है?
Metre cube.
Metre cube. तो मास निकालना है, अब मीटर क्यूब सेलेक्ट कर लो। कितने मीटर क्यूब? एक मीटर क्यूब। कितने मीटर क्यूब? आपने कहा एक मीटर क्यूब। तो एक मीटर क्यूब यहां पे रख दिया, यहां आ गया कितना? 1000 kilogram पर metre cube. Metre cube से metre cube cancel, answer M equal to कितना आ गया?
Cancel.
1000 किलोग्राम। मतलब एक मीटर क्यूबिक पानी का जो मास आएगा वो 1000 किलोग्राम आएगा। मतलब एक मीटर क्यूबिक पानी, मतलब एक टंकी बनाई जिसकी लेंथ भी 1 मीटर है, ब्रेड्थ भी 1 मीटर है और हाइट भी 1 metre है, हाइट भी 1 मीटर है।
One metre.
तो ये 1 मीटर क्यूबिक की टंकी है, इसके अंदर पानी भरा हुआ है, इसके अंदर जो पानी भरा हुआ है उसका जो मास आएगा वो कितना आएगा? 1000 Kilogram.
Gram.
Clear हो गया जी?
Yes sir.
एक मीटर क्यूबिक पानी का मास 1000 किलोग्राम आएगा।
Yes sir.
अब आप कहोगे नहीं सर हमें तो लीटर वाला काम करके दिखाओ, लीटर वाला काम, तो लीटर वाला भी मैं बता देता हूं। तो डेंसिटी is equal to होता है मास अपॉन वॉल्यूम।
Density is equal to mass upon volume. अब आपने कहा सर हमें वन लीटर का मास चाहिए है, एक लीटर पानी का मास।
Yes sir.
तो मैं आपको बताऊँ संसार में ऐसी चीज पानी ही है जिसका एक लीटर का जो मास होता है वो वन किलोग्राम के इक्वल होता है। कितने किलोग्राम के?
One kilogram.
हाँ, तो पानी चाहे आप सौ लीटर लेके जाओ वो सौ किलोग्राम ही होगा। क्यों होगा, कारण ये देख लो। डेंसिटी है वन थाउजेंड किलोग्राम पर मीटर क्यूबिक, बोलिए है कि नहीं है? और मास अपॉन वॉल्यूम, मास निकालना है, वॉल्यूम आपको दे रखा है वन लीटर। अब आपको लीटर को मीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है, किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा?
Metre cube में।
अब आप जान लो भाई साहब कि वन मीटर क्यूब, एक मीटर क्यूब में कितना पानी आता है? एक हजार litre.
one thousand Litre.
One metre cube में कितना पानी आता है?
एक हज़ार लीटर।
एक हजार लीटर। तो वन लीटर, यहाँ से वन लीटर का वन, वन लीटर निकालो तो थाउजेंड नीचे जाएगा, आंसर आएगा one upon one thousand metre cubic. Clear है? तो यहाँ पे पुट कर देता हूँ वन अपॉन, तो अपॉन है तो पलट करके ऊपर चला गया और थाउजेंड ऊपर आ गया, thousand one upon one thousand metre cubic, metre cubic से मीटर क्यूबिक Cancel, हजार से हजार Cancel, तो मास कितना आ गया?
Yes sir. Cancel. Cancel.
वन किलोग्राम। तो बहुत ही मजे की चीज है कि पानी के एक लीटर का मास कितना होगा? वन के जी।
One K G.
पानी के दो लीटर का मास कितना होगा? टू के जी।
Two K G.
और दस लीटर की बाल्टी है, आपने दस लीटर तक पानी भरा है तो सोचना ही नहीं है मास कितना होगा?
दस दस के जी।
दस के जी। क्लियर है जी?
Yes sir.
ये पानी में ही होता है कि जितना मास होता है उतना इक्वल होता है। ठीक है, चलिए तो आगे देखते हैं क्या कह रहे हैं भाई। टेम्परेचर की बात कर लेते हैं, टेम्परेचर क्या होता है, ठीक है ना। टेम्परेचर के बारे में पहले मैं अपनी भाषा में बता दूं कि टेम्परेचर को यदि मैं डिफाइन करूं तो मैं बोलूंगा the degree of hotness और कोल्डनेस ऑफ अ बॉडी। कोई भी सबस्टांस है भाई, वो कितना गर्म है या कितना ठंडा है, इस चीज को नापने के लिए जिस डिग्री का आप इस, मतलब एक पैमाना, इससे आप पता कर सकते हैं कि कोई कितना गर्म है या कितना ठंडा है, ठीक है ना।
ठंडा है।
और टेम्परेचर डिग्री ऑफ हॉटनेस या कोल्डनेस हुआ करता है, और ये पूर्णतः रिलेटिव चीज है। क्या है पूर्णतः?
रिलेटिव चीज़ है।
आप कह पा रहे हो कि अरे सर जी आज तो बड़ी ठंडी है, मतलब कभी ना कभी आपने कड़ाके की गर्मी भी देखी है तभी आपको ठंडी का एहसास है। बोलो हाँ है ना।
Yes sir.
आप पोलर बियर होते तो कभी ना कहते कि सर बड़ी ठंडी है।
ठीक है ना?
Yes sir.
या ऊँट होते तो कभी ना बोलते कि बड़ी गर्मी है। ये इसीलिए बोल रहे हो क्योंकि आपको रिलेटिविटी पता है कि ठंडी कब होती है, गर्मी कब होती है। बड़े मजे की बात है। So temperature of a body is the degree of hotness और degree of coldness of the body. ये बॉडी का मतलब आप अपनी बॉडी मत समझ लेना, ये बॉडी का मतलब कोई भी पार्टिकल, कोई भी सामान, है ना। A device which is used to measure the temperature is called thermometer. अब भाई एक चीज जान लो, थर्मोमीटर में लोएस्ट स्केल आप देते हैं। थर्मोमीटर में लोएस्ट स्केल क्या देते हैं आप देते हैं। जैसे कि आप जो यूज करते हो मरकरी थर्मोमीटर। कौन सा थर्मोमीटर?
Mercury.
Mercury thermometer. भाई साहब तो मरकरी थर्मोमीटर का जो लोएस्ट स्केल हुआ करता है कि वो कितना लोएस्ट मेजरमेंट कर सकता है, आंसर है zero degree Celsius, zero degree Celsius.
Zero degree Celsius.
और अधिकतम कितना मेजर कर सकता है?
Hundred degree Celsius.
Hundred degree Celsius.
Celsius.
समझ गए? इस जीरो डिग्री सेल्सियस को बोलते हैं एल एफ पी। क्या बोलते हैं?
L F P.
L F P. और इसको बोलते हैं यू एफ पी। क्या बोलते हैं?
U F P.
U F P.
Sir full form बताना।
अभी बता देता हूं। एल एफ पी और यू एफ पी आपको दिए रहेंगे। ये लोअर फ्रीजिंग पॉइंट या अपर फ्रीजिंग पॉइंट हुआ करता है, ठीक है। इसी से तय होता है कि भैया थर्मोमीटर का रेंज कितना है, थर्मोमीटर का रेंज कितना है।
कितना है?
क्लियर हुआ? थर्मोमीटर का रेंज कितना है। अब आप भैया देखो, कोई ये समझेगा कि अब आपके समय में मान लो ये जो जीरो डिग्री सेल्सियस इसमें हो गया मिनिमम टेम्परेचर, बोलो जी हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
फिर वन, फिर टू, फिर ऐसे ऐसे करता गया। अब मैं बोलूंगा कि सबसे कम टेम्परेचर क्या होता, तो इसको देख करके आप बोलोगे कितने degree Celsius?
Zero degree Celsius.
But मैंने अभी आपको जीरो केल्विन पढ़ाया।
Yes sir.
Zero kelvin में कितना हुआ? Minus two twenty three point one five degree Celsius.
Minus two seventy one five degree.
बोलो हाँ या ना? मतलब ये इससे नीचे के टेम्परेचर को मेजरमेंट नहीं कर सकता।
नहीं कर सकते।
बोलो हाँ या ना?
Yes sir.
तो क्या ये सबसे मस्त वाला हुआ कि नहीं हुआ?
नहीं।
नहीं हुआ, नहीं हुआ ना बच्चे, क्योंकि जीरो डिग्री सेल्सियस तक ही मेजर कर सकता है, ठीक है ना। अभी हमको पता है कि जीरो केल्विन हम सबसे कम ये मान रहे हैं, ये मान हो सकता है भैया आगे चल के इससे भी कोई नीचे टेम्परेचर खोज ले।
रहे। हाँ थ्री से।
तो अभी के समय में सबसे बढ़िया जो स्केल है वो केल्विन स्केल है। कौन सी स्केल है?
केल्विन
केल्विन स्केल का जो टेम्परेचर होता है वो जीरो से शुरू होता है। किससे शुरू होता है?
ज़ीरो से।
जीरो से, जीरो केल्विन। और जब भैया ये 273 पे आता है इतने ऊपर, ये लो आ गया 273 Kelvin, तब ये हमारा ये जो बाबू है ना जीरो डिग्री सेल्सियस, तो यहाँ पे इसके बराबर आ पाता है जीरो डिग्री सेल्सियस।
Yes sir. Kelvin. Yes sir.
बोलो हाँ या ना?
Yes
समझ गए ना? इनको जो बड़ा शतक वीर माना जा रहा था, इनको जीरो डिग्री सेल्सियस को, समझ गए ना? ये चपरासी हैं इनके, यहाँ पे जीरो डिग्री सेल्सियस, ना जाने ऊपर कितना जाएगा केल्विन में, क्योंकि ये जीरो केल्विन से स्टार्ट हो रहा है। जीरो केल्विन मतलब माइनस दो सौ तिहत्तर, मतलब ये जो इतना बड़ा गैप है भाई साहब, ये दो सौ तिहत्तर दशमलव वन फाइव है। आ गया समझ में? कोई दिक्कत?
सर इसका मतलब ये लोवेस्ट टेम्परेचर कोई नाप सकता है ना?
Kelvin, Kelvin scale बहुत लोएस्ट से लोएस्ट को नाप सकता है ये, ठीक है जी।
Kelvin Kelvin scale. Yes.
तो अब ये मैं ये समझाना चाह रहा हूँ,
Zero से ज़्यादा हाईएस्ट नहीं जाएगा इसका।
क्यों नहीं जाएगा? बिल्कुल जाएगा। लोएस्ट से लोएस्ट से लेके हाईएस्ट भी नापेगा भाई साहब। 6000 केल्विन है, देखो कहीं का टेम्परेचर अभी बता रहा हूँ। Temperature of the core of the sun is ten to the power seven kelvin. Sir, sun का जो कोर है उसका टेम्परेचर कितना है? 10 की power 7 kelvin.
Seven
While its surface, जो इसकी सरफेस है बाहर का, जो इसका आउटर लेयर है, उसका टेम्परेचर कितना है? 6000 केल्विन, 6000 Kelvin, समझ रहे हो?
kelvin. Yes sir.
6000 kelvin में नमक पिघल जाता है। कौन पिघल जाता है?
नमक।
नमक पिघल जाएगा, समझ गए ना?
यस।
नमक में इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड होता है, NaCl, कसम खाते हैं जिएँगे मरेंगे संग संग, समझ गए ना?
यस।
बहुत मजबूत वाला बॉन्ड होता है इनमें, क्लियर?
यस सर।
तो इसलिए इनमें 6000 केल्विन का टेम्परेचर ये इस पे उस पे जाकर के मेल्ट होते हैं, ये इतना ज़्यादा टेम्परेचर है। घर में नमक गलाने की कोशिश करोगे, घर में आग लग जाएगी, घर गल जाएगा, मगर नमक नहीं गलेगा।
नहीं गलेगा।
क्लियर हो गया ना?
Yes sir.
हाँ, उसको फिर इंडस्ट्री मेथड से बहुत तरीके से गलाया जाता है, उसको मेल्ट किया जाता है, है ना?
Yes.
मोम जैसे नहीं गल जाएगा बहुत जल्दी से, आराम से। तो ये आता है प्रॉपर्टी में, इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड की प्रॉपर्टी बताइए। तो इलेक्ट्रो बॉन्ड वेलेंट बॉन्ड सबसे स्ट्रांग बॉन्ड होते हैं और इससे बनने वाले जो, अ, कंपाउंड होते हैं वो सॉलिड स्टेट में होते हैं। किसमें होते हैं?
Solid state.
Solid state में। चलो जी, तो टेम्परेचर की बात कर लें। हाँ जी, called a thermometer. Highest possible temperature achieve in laboratory is about 10 to the power 8 kelvin. कितना है भाई साहब?
Ten to the power eight kelvin.
8 kelvin, ठीक है ना?
Yes.
हाँ, जो हाईएस्ट पॉसिबल टेम्परेचर है लेबोरेटरी में जो अचीव किया गया है वो 10 की पावर 8 केल्विन है। While lowest possible temperature attained is, ये, ये थोड़ा सा कुछ गड़बड़ लग रहा है मेरे को,
Sir ten to the power minus eight होगा।
10 to the power Minus eight होगा, बिल्कुल सही है, 10 की पावर माइनस एट केल्विन हो सकता है, ठीक है ना।
Minus eight.
मगर 10 की पावर माइनस एट यानी जीरो पॉइंट जीरो जीरो ऐसा तो नहीं है। हाँ, वो थोड़ा सा इस लाइन को देखूँगा मैं, तब इस पे ज़्यादा डिस्कशन नहीं करूँगा, बाद में देख लूँगा, है ना। हाईएस्ट पॉसिबल ठीक है। Branch of physics dealing with the production and measurement of temperature close to zero kelvin.
are known as cryogenics. हाँ भाई देख लो, अब जीरो केल्विन के पास है टेन की power minus eight, zero kelvin तो जीरो हो गया, बोलो जी हाँ है ना।
Yes sir.
और टेन की पावर माइनस एट मतलब zero point zero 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 zero, नहीं आ रहा समझ में भाई। टेन की पावर माइनस एट केल्विन यदि मैं मान लेता हूं तो टेन की पावर माइनस एट मतलब वन अपॉन एक दो तीन चार चार पाँच छः सात आठ, इतना केल्विन, तो zero point zero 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 one kelvin, हाँ है ना।
Yes sir.
Zero के पास ही तो है, Zero kelvin से, जीरो केल्विन के एकदम पास है कि नहीं है, बोलो।
Yes sir. है।
तो इस टेम्परेचर पर जो फिजिक्स लगती है, branch of physics dealing with the production and measurement temperature close to zero kelvin is called as cryogenics. क्या बोलते हैं?
क्रायोजेनिक्स।
ओके, तो ये कहलाते हैं भाई क्रायोजेनिक्स। आपने सुना होगा क्रायोजेनिक्स इंजन बन रहे हैं, क्या बन रहे हैं? क्रायोजेनिक्स इंजन, ये सुनते रहते हैं। इंजन सुन के बड़ी हंसी आ रही है भाई बच्चों को। What while the, while the def लिख दिया भाई, <clears throat> डीफ विद द मेजरमेंट, हाँ गलत है ये, यहाँ पे डीफ नहीं होगा, कुछ और होगा, है ना।
डीप होगा sir.
While when deal with the, deal होगा, deal with the measurement Y, है ना, that deal होगा। Deal with measurement very high temperature is called pyrometric temperature, समझ गए, पायरोमेट्रिक।
Pyro.
और मैं एक चीज बता दूं, जो थर्मामीटर जिस स्केल में, अ, थर्मामीटर जो मेजर करता है सन का टेम्परेचर बेटा, उसको पायरोमीटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं?
Pyrometer.
हाँ, जिस थर्मोमीटर से आप मेजर करोगे सन का टेम्परेचर वो पायरोमीटर होता है, रेडिएशन टाइप से बनता है, रेडिएशन सिस्टम से। ये मरकरी वाला लेके थोड़ा ना वो साइंटिस्ट जाएंगे उसके ऊपर धरने के लिए, है ना, ये तो बहुत कम रेंज का है, तो वो कहलाएगा भाई साहब Pyrometer.
Yes sir. Pyrometer.
Okay, हाँ, तो pyrometer temperature of the core of the sun is ten की power seven kelvin, while the surface is six thousand kelvin, ये तो मैंने बता दिया।
Yes sir.
अब भैया एक टर्म आता है फिजिक्स में, केमिस्ट्री में भी आता है, एनटीपी या STP.
S T P.
तो एनटीपी या एसटीपी में समझ लेना है ना, नेचुरल टेम्परेचर प्रेशर है, standard temperature Pressure implies, भैया याद रख लो, zero kelvin, zero Kelvin, ओह गलत बोल गया, sorry, zero degree Celsius, zero degree Celsius, zero degree Celsius, zero degree Celsius मतलब two seventy three point one five kelvin.
Pressure. Kelvin. Celsius. Celsius. Kelvin.
हाँ जी, Clear.
Yes sir. Yes sir.
और फ़ारेनहाइट में बच्चों ये होता है थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट।
Fahrenheit.
कितने डिग्री फ़ारेनहाइट? थर्टी टू degree.
Thirty degree.
समझ में आ गया जी, क्लियर हो गया। अब तो ये अपना कहलाएगा एनटीपी या एसटीपी, ठीक है ना। टेम्परेचर की बात आपने दे दी है NTP में, है ना, टेम्परेचर इतना हुआ करता है।
Yes sir.
एनटीपी का टेम्परेचर आपको पता चल चुका है zero degree Celsius.
Yes sir.
NT का टेम्प-, एनटीपी का टेम्परेचर होता है जीरो डिग्री Celsius.
Celsius. S
आपने केमिस्ट्री में, हाँ वही एसटीपी एक ही चीज़ है, केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि एनटीपी में वो जो एक मोल गैस का जो वॉल्यूम होता है वो ट्वेंटी टू पॉइंट फोर लीटर होता है। ऐसी एक थ्योरम आती है लॉ ऑफ वॉल्यूम, मोल कंसेप्ट में। 22.4 लीटर होता है दुनिया की कोई भी गैस का। आप एक लीटर सॉरी वन मोल ले लो, कितने मोल ले लो?
One mole.
One mole equal to 22.4 litre, इतना हुआ करता है। और इस वन मोल में कितने मॉलिक्यूल होते हैं? अवोगाद्रो नंबर के इक्वल 6.023 इंटू टेन की पावर 23। सही है, मैं सही बोल रहा हूँ? याद है तुम लोग को कुछ कि तुम्हारी भी केमिस्ट्री मेरी जैसी है?
Yes sir.
चलो ठीक है ना, क्लियर हो गया भाई। अब पढ़ते हैं भाई साहब अलग अलग स्केल। तीन प्रकार के स्केल यहाँ पर हमको नजर आ रहे हैं। एक है सेल्सियस स्केल, ठीक है जी, और दूसरा है फ़ारेनहाइट, तीसरा है केल्विन स्केल।
Fahrenheit.
भाई देखो दो स्केल पे काम करता है, दो चीजों पे काम करता है कोई भी स्केल, कोई भी आप बनाओगे थर्मोमीटर, वो उसको दो चीज चाहिए पड़ती है। एक आइस का बॉइलिंग पॉइंट और एक मतलब वाटर का एक बॉइलिंग पॉइंट और वाटर का एक Melting point, boiling point और मेल्टिंग पॉइंट, ठीक है ना।
Melting.
मतलब जिसमें एक में उबलने लगे और एक में जिसमें बर्फ बर्फ जम जम जाए, हाँ वो फ्रीजिंग पॉइंट कह लो भैया, फ्रीजिंग पॉइंट कहेंगे उसको, मेल्टिंग ना कहो, फ्रीजिंग कहो तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा।
पिघलने।
चलिए जैसे ये देखिए, इन अब Celsius scale, in the cells in the scale of temperature the melting point of the ice, ice का melting point is zero degree Celsius, मतलब जीरो डिग्री सेल्सियस पे बर्फ जमती है।
Celsius.
बर्फ एक्चुअली क्या जमेगी? पानी जमेगा भाई साहब, बर्फ में जमेगा पानी, तो जीरो डिग्री सेल्सियस हो गया ये।
पानी जमेगा। Yes sir.
And the boiling point of water, मतलब पानी यहाँ पे बर्फ बन गया और पानी यहाँ पे क्या बन गया? भाप बनना शुरू हो गया। बोलो जी हाँ या ना।
Hundred degree Celsius.
And space between these two point is divided into hundred equal part. भाई साहब इन्हीं के बीच के जो गैप है इसको कितने पार्ट में ब्रेक कर दिया? सौ पार्ट में।
Hundred equal parts.
कितने Part में?
सौ।
सौ पार्ट में। इनके खांचे तोड़ दिए, समझ में आया?
Yes.
सौ पार्ट। और हर पार्ट को बोला गया वन डिग्री सेल्सियस। क्या बोला गया?
One degree Celsius.
One degree Celsius, ठीक है जी।
Yes sir.
तो क्या बनेगा देखिए अपने पास सी अपॉन हंड्रेड, ये पहला बनता है सी अपॉन हंड्रेड। अब इसके कैसा बनेगा डिटेल्ड क्लास में बताऊंगा, ठीक है ना। तो इसमें तोड़ दिया, यहां तक तो समझ में आ गई ना बात। अब आ जाओ भाई फ़ारेनहाइट में।
Yes sir.
फ़ारेनहाइट में, फ़ारेनहाइट स्केल में अब जिस बंदे ने, भाई हम लोग फेमिलियर किसके साथ है? सेल्सियस के साथ है।
Celsius.
अब जिस बंदे ने फ़ारेनहाइट सेल्सियस आने के पहले जिसने फ़ारेनहाइट में मेजर किया था, उसने क्या बना रखा था पता है? उसने ये अपना आंकड़ा बना रखा था कि ये पानी है भाई साहब, ये क्या है?
पानी।
पानी है। ये पानी का मेजरमेंट मैं ले रहा हूं। उसने आंकड़ा बना रखा कि जो पानी जो आइस बनता है, वाटर जो आइस बनता है, उसने बोला कि 32 डिग्री फ़ारेनहाइट पे, और अभी आपने देखा था कि जीरो डिग्री सेल्सियस को क्या बोला था? 32 डिग्री Fahrenheit.
Thirty two Fahrenheit.
तो उसने मान, उसको पता था फ़ारेनहाइट वाले को कि भैया जो पानी है वो 32 फ़ारेनहाइट पे जमता है और पानी जो है वो 211 पे
बॉयल हो जाता यस सर
बॉयल होता है। बोलो हाँ या ना? 211 पे बॉयल हो जाता है। अब देखो भैया, यहाँ पर जो यहाँ पर जो बनेंगे खांचे, वो बहुत सारे बनेंगे। बनेंगे कि नहीं बनेंगे?
यस सर yes
बनेंगे कि नहीं बनेंगे? हाँ मतलब यदि यहाँ पे मैं खांचे बनाने की कोशिश करूँ तो भैया वहाँ से बहुत सारे बनेंगे। यहाँ पे 180 बनेंगे, कितने बनेंगे?
एक सौ अस्सी।
180 वटेवर है ना? देख लेना कितने बनेंगे।
यस
211 माइनस यदि करोगे तो काफ़ी सारे बनेंगे यहाँ पे।
एक सौ अस्सी।
बनेंगे कि नहीं बनेंगे? बनेंगे?
यस सर
<clears throat> ठीक है जी।
Yes sir
हाँ 179 के आसपास आ जाएँगे, है ना? इसको 200
हाँ माइनस करेंगे one seventy
180 नहीं नहीं 189 नहीं आएँगे 179 आएँगे 179 आएँगे।
one seventy nine
इसको 212 मान लो, एक 211 दे रखा है, इसको 212 कर लो, ठीक है जी?
yes sir
अब आ गए 180 ठीक है?
T आएगा अब
मतलब कितने खांचे बने 180 अब महसूस करो इस बात को कि ज़्यादा एक्यूरेट छोटे छोटे पार्ट का भी टेम्परेचर कौन देगा?
यस सर
फ़ारेनहाइट देगा कि सेल्सियस देगा?
फ़ारेनहाइट
फ़ारेनहाइट, क्योंकि सेल्सियस भैया इसी में सौ खांचे में इसने काम तमाम काम तमाम कर दिया, बोलो हाँ। और इसने सौ खांचे को कैलिब्रेट करके कितने में कर दिया?
yes
180 में।
एक सौ अस्सी।
हाँ या ना? इसीलिए बुखार नापने वाला जो मैटर होता है वो फ़ारेनहाइट में होता है। समझ में आया?
Yes sir
पता चले डिग्री सेल्सियस में नाप दो यदि टेम्परेचर तो सामने वाला निपट जाए एक एक डिग्री सेल्सियस में, क्योंकि पाँच फ़ारेनहाइट सीधे निपट जाएगा।
yes sir yes sir
बोलो हाँ। क्योंकि यहाँ जितने में एक सेल्सियस हुआ उतने में यहाँ पाँच कांटे ऊपर चढ़ गए।
yes
बोलो हाँ है ना? तो जो बुखार वाला मीटर होता है वो कहते हैं भैया सौ का बुखार है, हम इंसान का शरीर जो होता है वो 98 फ़ारेनहाइट पे काम करता है सही।
yes sir
कितने फ़ारेनहाइट पे?
ninety eight Fahrenheit
हाँ सौ फ़ारेनहाइट पे मतलब भाई साहब आराम से बुखार है, थोड़ा थोड़ा ठीक ठीक तेज बुखार है।
yes
101 मतलब तगड़ा बुखार, 105 मतलब अब निपटने वाले हैं, सीधे ब्रेन पकड़ता है फीवर, समझ गए?
yes sir yes sir
ठीक है ना? 107 मतलब कोचिंग की छुट्टी करवा दो, स्कूल कोचिंग जहाँ की भी है, समझ गए?
yes sir
तो ये मतलब फ़ारेनहाइट में अब तुम कहो सीधे इसमें एक डिग्री सेल्सियस बढ़ जाए तो भैया एक डिग्री सेल्सियस में तो यहाँ देख रहे हो सीधे पाँच की छलांग मार गई है, समझ गए? तो ज़्यादा सेंसिटिव कौन हुआ? फ़ारेनहाइट।
Fahrenheit sir इसलिए किसी को 105 या 108 बुखार रहता है तो वो सेल्सियस में नहीं आओ
अरे वो कैसी बात करते हो, सेल्सियस में तो पहली चीज कम रीडिंग आएगी। मनुष्य, स्वस्थ मनुष्य का जो शरीर होता है वो 37 डिग्री सेल्सियस होता है, और फ़ारेनहाइट में यदि बात करो तो 98 डिग्री फ़ारेनहाइट है भाई साहब,
यस सर
ठीक है?
यस सर
हाँ, तो फ़ारेनहाइट में क्योंकि अगला अगर 98 से 99 जाएगा तो फ़ारेनहाइट में समझ में आएगा कि हल्का बुखार हो गया भाई, सर्दी खांसी हो गई है। और ये 37 से अगर 38 में आ गया मतलब तैयारी कर लो, समझ गए ना?
Yes
क्योंकि भैया एक डिग्री सेल्सियस का कैलिब्रेशन बहुत बड़ा है। समझ में आया कि नहीं आया मेरी बात?
yes sir.
ये बहुत बड़ी बात है। 37 से 36 तो कोई ले आए, वो कोई बच्चा हो जिसको फिजिक्स की जानकारी ना हो, अनाड़ी सा, और ले आए थर्मामीटर सेल्सियस वाला और बोले मुँह में डाल करें, अरे तुम तो चंगे हो, मस्त रहो एकदम, खूब जियोगे। और कितना हो गया 36, 38, बोले अरे एक ही तो बढ़ा है। कितना बढ़ा है?
एक है
एक ही तो बढ़ा है। <clears throat> अभी तो तुम 100 में निपटो, 100 तक ठीक रहता है इंसान, कितने तक? 100 तक। अब भैया तुम सेल्सियस में नाप रहे हो ना, हालाँकि वो बुखार वाला खुद ही नाच जाएगा, इतनी बुखार में खुद परेशान हो जाएगा, मगर एक यदि कही जाए नॉलेज की बात तो 37 से 38 में गया, तुम उसको अनपढ़ आदमी जो है नहीं जानकारी है तो बोले कि अरे नॉर्मल बात है, एक एक डिग्री तो बढ़ा है। तो भैया एक डिग्री किसमें बढ़ा है? सेल्सियस में, और एक डिग्री सेल्सियस का काफी बड़ा है फ़ारेनहाइट में।
सेल्सियस में बढ़ा। यस सर।
चलो अगला जी,
सर अगर वो हमारा नॉर्मल टेम्परेचर ह्यूमन का थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस है, अगर एक आध दो कम हो जाए, थर्टी सिक्स या थर्टी फाइव हो जाए, तब क्या होगा?
बिल्कुल, तो भी बहुत दिक्कत है भाई। देखिए देखिए जो कम होने वाली बात है फिर तो ये आपको बायोलॉजिकली पर्सपेक्टिव पे जाना पड़ेगा कि कम होगा तो आपका ब्लड का प्रेशर, सर्कुलेशन वगैरह लो हो जाएगा, ठीक है ना।
कम हो जाएगा। Yes sir. Yes sir.
वो उसकी जानकारी आपको जो एक फिजिशियन होते हैं उनसे ज़्यादा जानकारी लेनी पड़ेगी, इस पे मेरा नॉलेज नहीं है। आगे बढ़ते हैं, देखो भैया, तो in this scale temperature melting point of the ice is 32 degree Fahrenheit and the boiling point of the water is 211। The space between the two point divided in 180 equal part.
Parts.
अब देखो इसका फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूं थर्मोमीटर का। थर्म-, थर्मोमीटर का फॉर्मूला होता है जिस स्केल में आप ले रहे हो सेल्सियस, बोलो हाँ, Minus lower freezing point कितना, जीरो अपॉन डिवीजन कितने होते हैं, 100 भैया इसमें।
Yes sir.
अगला देखो इक्वल टू, अगर इसका बनाना है तो क्या ले रहे हो, फ़ारेनहाइट, बोलो हाँ, Minus lower वाला पॉइंट क्या है, 30 अपॉन डिवीजन कितने, 180।
Yes sir. One eighty.
बिल्कुल सेल्सियस के जैसे ही आ गया भाई साहब कौन, केल्विन, बिल्कुल केल्विन। मगर इसमें स्टार्ट कितने से था, जीरो से, कितने से, Zero से, और कितने तक गया बताओ भाई, जीरो केल्विन जो है <clears throat> उल्टा गलत बोल गया मैं, गलत बोल गया, पानी जीरो डिग्री सेल्सियस ना, जीरो डिग्री सेल्सियस मतलब 273 kelvin, और यहाँ पे कितना 373, समझ में आ गया।
Zero. Three seventy three kelvin. Three seventy three kelvin. Yes sir.
तो भैया गैप कितने का है, 100 का है, तो इसमें भी 100 खांचे हैं।
सौ का है। यस सर।
तो मतलब भैया एक डिग्री सेल्सियस में जितना परिवर्तन आएगा उतना ही एक केल्विन में भी परिवर्तन आएगा।
आएगा।
आई बात समझ में ना?
Yes sir.
तो इसका रूल कैसा बनेगा देखो, मैं इसी के साथ बना देता हूं। बोलो के माइनस लोअर फिक्स पॉइंट कितना है बेटा, लोअर फ्रीजिंग बोल गया था, उसका नाम था लोअर फिक्स पॉइंट।
Two seventy three.
क्या नाम है?
Lower fix point.
Fix point. Freezing काट लेना भैया, लोअर फिक्स पॉइंट।
के माइनस टू सेवेंटी थ्री, बोलो हाँ, Upon में गैप कितना है?
Yes sir.
हंड्रेड। बन गए तीनों स्केल, कोई दिक्कत?
Yes sir.
अगला है आर अपॉन एट्टी, ये कौन सा है स्केल? इसको बोलते हैं रैंकाइन। क्या बोलते हैं?
Rank
Rankine. मगर मतलब में आपके तीनों बच्चों, या तो सेल्सियस या तो फ़ारेनहाइट या तो के, के, केल्विन, और ये रैंकाइन स्केल है, ठीक है ना। <clears throat> अब ये तो भैया अपने एक तो थर्मोमीटर हो गए, मरकरी थर्मोमीटर और तमाम टाइप के थर्मोमीटर। अब ये सवाल है कि थर्मोमीटर काम कैसे करता है, थर्मोमीटर काम कैसे करता है?
कैसे कर?
तो थर्मोमीटर बच्चों कई सिद्धांतों पे काम करता है। जैसे मैं बोलूं कि Charles law, Charles Law, Charles law कब लगता है?
law.
वॉल्यूम कांस्टेंट पे। बोले जी हाँ, चार्ल्स लॉ कांस्टेंट वॉल्यूम पे लगता है।
हाँ।
और चार्ल्स लॉ कहता है, सॉरी गलत बोल गया मैं, ये चार्ल्स लॉ पे नहीं, मैं गेल लुसाक्स लॉ की बात करना चाहता था। गेल लुसाक्स प्रेशर लॉ आपने पढ़ा होगा केमिस्ट्री में, पढ़ा है ना? हाँ, तो मैं बात कर रहा हूं, एक सेकंड, मैं बात कर रहा हूं गेल लुसाक्स प्रेशर लॉ की, ठीक है ना। तो भैया जो कांस्टेंट प्रेशर पे वॉल्यूम कांस्टेंट होने पर लगता है, बोलिए P proportional to T, P proportional to T। बहुत मस्त बात समझाने वाला हूं लास्ट है ये। P proportional to T कहती कहता है कि P proportional to T है, मतलब यदि टेम्परेचर बढ़ेगा तो उसी अनुपात में क्या बढ़ेगा? प्रेशर। क्या बढ़ेगा?
प्रेशर।
प्रेशर। तो हम क्या करते हैं, हम अब टेम्परेचर तो बढ़ा रहे हैं, जिससे बढ़ा रहे हैं वो तो हमारे लिए उसको, उसको थोड़ा ना पता, हमको वो तो पता नहीं है। बोलो हाँ, वो पता नहीं है। हम देखते हैं कि उसके साथ में प्रेशर कितना बढ़ा है, तो इस प्रेशर को बढ़ने से हम टेम्परेचर की भी बढ़ने को माप लेते हैं। आई बात समझ में ना? तो ऐसी चीज <clears throat> जिसकी मदद लेकर के आप टेम्परेचर को एस्टिमेट कर सकें, उसको बोलते हैं थर्मोमीट्रिक प्रॉपर्टी। क्या बोलते हैं?
थर्मोमीटर।
थर्मोमीट्रिक प्रॉपर्टी। भाई जैसे कोई लड़का बिगड़ रहा है घर में, बोलो हाँ या ना, कोई बच्चा बिगड़ रहा है, कोई बच्चा बिगड़ रहा है, तो घर वाले डायरेक्टली उस चीज को नहीं पकड़ पाते कि वो किस चीज में बिगड़ रहा है।
यस। बिगड़
घर वाले उसकी एक्टिविटी पे नजर रखते हैं, बोलो हाँ, या उसके मार्क्स बता देंगे, बोलो हाँ या ना, क्या बता देंगे? मार्क्स बता देंगे। तो ये जो मार्क्स, मार्क्स हो गए उसके, वो उस बच्चे की क्या हो गए? डिफाइंड प्रॉपर्टी हो गए, हो गए कि नहीं हो गए? ऐसे ही प्रेशर प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर है, तो थर्मोमेट्रिक प्रॉपर्टी क्या बनेगा? प्रेशर।
प्रेशर।
समझ गए ना? हम टेम्परेचर को पता लगाएँगे मगर किस, किसकी मदद से? प्रेशर की मदद से। अगर मैं बोलूंगा वॉल्यूम प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर, तो हम टेम्परेचर को एस्टिमेट करेंगे मगर किसकी मदद से? वॉल्यूम की मदद से। तो ये कहलाएगी थर्मोमीट्रिक प्रॉपर्टी।
थर्मोमेट्रिक प्रॉपर्टी, ठीक है। तो देखिए थर्मोमेट्रिक प्रॉपर्टी मैंने बोला है कि टेम्परेचर को एस्टिमेट करने के लिए जिस प्रॉपर्टी का आप सहारा लेते हैं उस प्रॉपर्टी को आप बोलते हैं thermometric property. The property of an object which changes with the temperature, which changes with the temperature, जो जैसा टेम्परेचर बदले वैसे ही बदलती है। और भैया डायरेक्ट प्रोपोर्शन की बात हो रही है कि बिल्कुल सीधे सीधे बदले, is called thermometric property. Different thermometric properties thermometer have been given below. अलग अलग थर्मोमेट्रिक प्रॉपर्टी के थर्मोमीटर यहाँ दिए गए। नंबर वन है pressure of a gas at constant volume. अब कांस्टेंट वॉल्यूम में क्या लॉ लगता है? P is proportional to T, P is proportional to T, P proportional to T है मतलब ये लिख सकते हो इसको तो P upon T equal to क्या हो जाएगा? कांस्टेंट। भाई P proportional to T तो T नीचे आएगा ना, <coughs> तो क्या बनेगा? कांस्टेंट बनेगा। मतलब क्या लॉ लग गया? P one upon T one equal to P two upon T two, P one upon T one equal to P two upon, ये लॉ लग गया, ठीक है ना। ये बन गया भैया P one upon T one is equal to P two upon T two. इस लॉ का इस्तेमाल करके ये चीज निकाल ली हमने, इस लॉ का इस्तेमाल करके हमने ये चीज निकाल ली, और फिर इसके बाद इसको सॉल्व करके ये आ गया हमारे पास। तो ये मेन फॉर्मूला बनेगा with the help of pressure. PT क्या है, पी जीरो क्या है, ये सब जान लो। पीटी मतलब वो अननोन टेम्परेचर जिस पर आपको, जिस पे प्रेशर आपको पता है। मान लो जैसे पहला प्रेशर था आपका तीन, इसमें तीन प्रेशर की जरूरत पड़ती है। ये देखो जी, सबसे पहला P zero, P Zero, P zero मतलब pressure at zero degree Celsius, pressure at, दूसरा पी हंड्रेड यानी प्रेशर एट हंड्रेड डिग्री, और दूसरा पी टी मतलब वो टेम्परेचर जिस पे आपको जो, जो फाइंड करना है आपको, उस टेम्परेचर का प्रेशर।
Zero. Zero degree Celsius.
भैया वो टेम्परेचर नहीं पता मगर उस टेम्परेचर का प्रेशर तो पता है ना, बोलो जी हाँ है ना।
Yes sir.
तो P T minus P zero upon P hundred minus P zero into hundred और मल्टीप्लाई बाई डिग्री सेल्सियस, बोलो जी हाँ है ना।
Yes sir.
अब भैया आपको पता है कि, कि वो मरकरी थर्मोमीटर होता है, वहाँ पे pressure is proportional to height. भैया P equal to rho G H आपने पढ़ा था, Rho H G याद है, Pressure is proportional to height.
Yes sir. Yes sir.
तो यदि मैं यहाँ पर चेंज कर दूँ सारा का सारा मामला, क्योंकि जहाँ जहाँ प्रेशर है, देखो प्रेशर डायरेक्टली किसके प्रोपोर्शनल है, हाइट के। बोलो है कि नहीं है, थोड़ा दिमाग चलाना पड़ेगा यहाँ पे। प्रेशर डायरेक्टली किसके प्रोपोर्शनल है, हाइट के। तो जहाँ जहाँ प्रेशर है मैं पूरा पूरा वहाँ हाइट को चेंज कर दूँ। तो देखो यही फॉर्मूला हाइट के टर्म्स में आने वाला है या लेंथ के टर्म्स में आने वाला है। तो मैं लिखूँगा टी इक्वल टू बच्चों पी टी की जगह बनेगा एच टी या length of T minus H zero upon H hundred minus H zero H naught into कितना?
Hundred Celsius.
hundred degree Celsius. ये बोलो। अब यहाँ पे थर्मोमेट्रिक प्रॉपर्टी क्या बन गई है? यहाँ पे थर्मोमेट्रिक प्रॉपर्टी बन चुकी है height of mercury column, height of mercury column.
Mercury Yes sir.
समझ में आ गया? ये देखो <clears throat> ये सब कुछ समझ में आ चुका है।
Yes.
नीचे टीप लिखी हुई है, constant volume gas thermometer can measure temperature, tempera measure करेगा मेरा कह दे भाई मेजर, टेम्परेचर फ्रॉम 200 डिग्री से लेके माइनस दो सौ से लेकर के कितना 500। ये माइनस माइनस है कि नहीं है, है ना, फ्रॉम 200 टू 500, 200 डिग्री सेल्सियस माइनस में 273 तो चला जाएगा पीछे, हाँ तो माइनस होगा, minus two hundred degree Celsius to 500 degree Celsius. आई बात समझ में?
Yes.
अगला है इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस मेटल। भाई साहब यही थर्मोमीटर आजकल चल रहे हैं जो मार्केट में आ रहे हैं इलेक्ट्रिकल वाले। तो इसमें जो रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है टाइम वेरिएशन के साथ ये हुआ करता है, R T equal to R zero one plus alpha T plus beta T का स्क्वायर।
Yes. Beta.
ये याद कर लो। अल्फा बीटा होते हैं temperature constant <coughs> for a metal, जिस मेटल का यूज करो, समझ गए।
Yes sir.
<clears throat> अब बेटा बीटा बहुत छोटा होता है, बहुत ही छोटा,
Yes sir.
Beta बहुत छोटा होता है, तो इसको Negligible मान लो, तो केवल फॉर्मूला सिमट के आ गया R T equal to R zero one plus alpha T, समझ गए।
Negligible. Yes sir.
अब इसको इधर को अल्फा अल्फा को साइड करने के बाद बेटा फॉर्मूला ये बन जाता है alpha equal to R two minus R one upon R two R one T two R two T one, है ना। अल्फा को बोलते हैं temperature coefficient of resistance, temperature coefficient of, और R zero वही है, आर जीरो रेजिस्टेंस है जीरो डिग्री सेल्सियस पर, है ना, आर हंड्रेड वही है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर, और आर टी मतलब अननोन रेजिस्टेंस जिस पे फाइंड करना है टी डिग्री सेल्सियस पर, ठीक ना।
Resistance.
बाकी इसकी कथा आपको पता चलेगी क्लास ट्वेल्थ में, किसमें पता चलेगी, ये लो।
Class 12.
टेम्परेचर प्लेटिनम जो होता है, प्लेटिनम रेजिस्टेंस, उसको आपको कितना माइनस दो सौ से लेकर के कितना प्लस बारह सौ, है ना मजेदार, Minus दो सौ से लेके प्लस बारह सौ।
Yes sir.
अब अगला है लेंथ ऑफ मरकरी कॉलम। लो भाई, मैंने बातों बातों में बता दिया आपको, ये अभी बताया था मैंने बातों बातों में, वही लेंथ की जगह हाइट यूज कर ली थी।
Yes sir.
बोलो जी, ये देखो हाइट यूज कर ली थी, समझ गए ना। तो लेंथ ऑफ मरकरी कॉलम में जो रिलेशनशिप होती है टेम्परेचर के साथ वो ये हुआ करती है, L T equal to L zero one plus alpha T क्या होती है, तो बच्चों यहाँ पर जो लेंथ ऑफ मरकरी कॉलम की रिलेशनशिप होती है टेम्परेचर के साथ, लेंथ ऑफ टेम्परेचर, वो देखो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टी की पावर कितनी वन है ना, तो इसका भी यूज करके भाई अपन बना सकते हैं L T equal to L zero one plus alpha T, where alpha is the coefficient of linear expansion. Alpha क्या कहलाता है? Coefficient of linear expansion.
Expansion.
And ये अभी मैं पढ़ाऊंगा आपको जब मैं आपको मटेरियल पढ़ाऊंगा, तो लीनियर एक्सपेंशन कोफिशिएंट कहलाता है। एंड लेंथ ऑफ मरकरी, ये तो जीरो और ये तो सबको आप पता लगा ही चुका है। चलिए ठीक है ना, तो आज यहीं तक हम लोग फिनिश करते हैं। और मैं आपको बता दूं, अभी आपको जो देखने में ये तीन बड़ी चीज़ें बड़ी अद्भुत लगी हैं कि ये कैसे होगा, क्या बनेगा, जब आप न्यूमेरिकल लगाने बैठोगे ना तो आपको बड़े आराम से ये चीज़ें बनने वाली हैं कि लेंथ से आप कैसे निकाल लोगे टेम्परेचर, बहुत आराम से बनेगा। इसका जो फॉर्मूला है भाई साहब यही है ऊपर, ये जो लिखा हुआ है ये फॉर्मूला, बस आप लेंथ कर देना यहाँ पे, टी की जगह T equal to L T minus L zero upon L hundred minus L zero into hundred degree Celsius, ये बनेगा। और मैं बना के दिखाऊंगा आपको, आप भी बना लेंगे, बड़े आराम से बन जाएगा ये। ठीक है जी।
Yes sir.
तो कल हम पढ़ेंगे थर्मो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्सेस। कल हम आपको बता देंगे थर्मो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्सेस वो क्या होता है। आपने कभी साइंस एक्सपेरिमेंट में देखा होगा कि एक जगह बर्फ़ रख दो, ठीक है ना, और एक जगह ठंडा पानी रख दो, गर्म मोमबत्ती जला दो, तो थर्मोकपल बना करके वो कुछ जला लिए जाते हैं बल्ब वगैरह। साइंस प्रोजेक्ट में देखिएगा, यूट्यूब वगैरह में देखिएगा, ऐसे कुछ होता है, ठीक है ना, वो चीज़ें होती है, ठीक है ना। तो कल आगे बढ़ते हैं, अब ज़्यादा बात इस पर नहीं करेंगे, कंफ्यूजन क्रिएट होगा। Thank you so much for being with us, thank you.